तो आज है 11 अप्रेल और आज का मौस्ट इंप्रोटेंट करेंट अफिर देखेंगे सबसे पहले 10 अप्रेल के करेंट अफिर का रिविजिन करिए पहला कॉशन अंतराष्ट्रिय स्रम संगठन के अनुसार कुरोना संकट के कारण किस देश में अन अपचारिक छेतर में काम करने वाले लगभग 40 करोड लोग गरेबी में फस सकने हैं भारत में केंद्रिय मानव संसाधन विकास मंतराले ने कोविज 19 एव भविस्ते की चुनावतियों का सामना करने के लिए किस चैलेंज की शुरुवात की है इस चैलेंज का नाम है समाधान IQ Air के डेटा के मुताबिक दुनिया के सिर्ष 20 सबसे प्रदूसित अस्थानों में से भारत के कौन से दो शहर शामिल हैं मुंबई तथा कुलकत्ता दो शहर सामिल हैं विश्वा के 20 सबसे प्रदूसित अस्थानों में ठीक है, 2019 में 14 शहर थे, लेकिन इस बार सिर्फ दो हैं। बर्नी सैंडर्स किस देश के राष्ट्र पती पद के चुनाव से अलग हो गये हैं। ये अमेरिका के राष्ट्र पती पद के उमिद्वार थे, लेकिन अब ये पिशे अट गये हैं। सुक्ष में लगू वंमध्यम उद्यमों को अपात कालिन रिंड परदान करने के लिए किस संस्था ने सेफ प्लस योजना लौंच किया हैं। सीड़ बी ने। वीत वर्स 2020-21 में सयुक्त राष्ट्र ने भारत की जीडिपी विरिधी दर कितना रहने का अनुमान लगाया है। 4.8 प्रतिशत सरकारी कंपनी HLL Life Care Limited द्वारा COVID-19 के लिए विक्सित तिवर एंटी बोडी निदान कीट कबरान नम क्या है। Make Sure फोक्स द्वारा जारी दुनिया के अरब पतियों की 34वी वार्सिक सुची के अनुसार जेफ बेजोस लगतार कितनी बार दुनिया के सबसे अमीर बेक्ती बने हैं। तीसरी बार इसी लिष्ट में मुकेश अंबानी 17 अस्थान पर हैं। इसे भी आप लोग ध्यान में रखना, पहले 9 अस्थान पर थें, 8 पैदान नीचे चले गए हैं, क्योंकि लोकडाउन चल रहा है, जिसकी वज़ासे काफी नुकसान उठाना पड़ा है। निम्न में से किस अराजजी की सरकर ने COVID-19 से निपटने के लिए COVID-Care नामक एप लॉंच किया है, अरुनाचल परदेश ने। किस छेत्री सिनेमा में 250 से अधिक फिल्मों में काम कर चुके, प्रसिध अभिनेता कलिंगा ससी का हाली में निधन हो गया। मले आलम सिनेमा के ये प्रसिध अभिनेता थे। वजडन पत्रिका नकिस कर्यकेटर को 2019 के लिए विश्वा में सर्वस्रेस्ट कर्यकेटर 2020 का खीताब दिया है, बेन स्टोक्स को, ये इंग्लेंड के अल्रांडर हैं, ठीके ? वहीं महिला सरेने में विजडन की सर्वस्रेश्ट महिला किर्केटर 2020 का खिताब जीती हैं एलिसे पेरी ये औस्ट्रेलिया की है ठीक है वहीं विजडन द्वारा किर्केटर आफ दे येर चुने गए हैं इसवस जोफ्रा आर्चर इंग्लेंड के हैं पैट कमिंस औस्रेलिया के हैं, साइमन हैमर, दक्छिन अफ्रीका के हैं, मारनस लाबुस चगने ये औस्रेलिया के हैं अब चलिए आज का current affair देखते हैं और फ्रेंट्स वीडियो के लास्ट में प्रिवेस मन से भी टॉप 10 current affair का टेस्ट लगाऊंगा तो आप लोग टेस्ट को ज़़ू सोल करना चलिए देखते हैं पहला कोशन के अंदर सरकार ने कोरोना वाइरस के चलते देश में पैदा हुए संकट से लड़ने और स्वास्ट परनाली में सुधार हेतु कितने करोड रुपे का emergency package की मजूरी दे दी हैं 15,000 करोड रुपे option C सही उत्तर हैं कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए और स्वास्ट परनाली में सुधार के लिए हाली में केंदर सरकार ने emergency package के रूप में 15,000 करोड रुपे की मजूरी दे दी हैं इन पैसों में से 7,774 करोड रुपे COVID-19 emergency response fund में खर्च किया जाएंगे बाकी के अगले 4 साल में समय समय पर ज़रूर पढ़ने पर खर्च होगा ठीक है चली अगला कोशन है निम्न में से किस भारतिय किसान वेग्यानिक ने बायो फोटिफाइड गाजर विक्सित किया है इनका नाम है वल्ला भाई वसरम भाई मरवानिया हाली में इन्होंने एक बायो फोटिफाइड गाजर विक्सित किया है ठीक है ये जो गाजर है इसमें बेटा कैरोटीन और आयरन की अधिकता है वल्लब भाई वसरम भाई मरवनिया ये कहां के हैं गुजरात के हैं गुजरात के जूनागड के रहने वाले हैं आपको बता दें कि राष्ट्रपती रामनात कोविन ने 2017 में इन्हें राष्ट्रिये पुरस्काश से सम्मानित किया था अगला कोशन के अंदर सरकार ने बैंक बोर्ड ब्यूरो के वर्तमान सदस्यों का करेकल कितने साल के लिए बढ़ा दिया है तो बैंक बोर्ड ब्यूरो के वर्तमान सदस्यों का करेकल अगले दो वर्ष्टों के लिए बढ़ा दिया गया है ओप्शन दी सहुत्तर है बैंक बोर्ड ब्यूरो इसका गठन 2016 में किया गया था हेड क्वाटर मुंबई में है वर्तमान में इसके चेर्मेन है भानू परताप शर्मा किस अराज्य के चात्रों ने एक ऐसा मानो रोबोट तयार किया है जो डॉक्टरों के अस्थान पर रोगियों की देख रेक करने में सक्चम है तो 36 गड़ के इंजिनियरिंग के चात्रों ने एक ऐसा मानो रोबोट बनाया है जो कि डॉक्टरों के अस्थान पर रोगियों की देख रेक कर सकता है ये रोबोट किसी भी चीज को उठा कर एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकता है और इस रोबोट को मोबाइल फोन से कनेक्ट करके इंटरनेट के माधियम से कहीं से भी कंट्रोल किया जा सकता है तो इस रोबोट को बनाया है 36 गड़ के तेन इंजिनियरिंग के चात्रों ने योगेश साहू, प्रवीड वर्मा और रिसी केस यादो ठीक है? 36 गड़ के बारे में फटफट रिविजन करिए तो ये रहा 36 गड़ इसकी सीमा भारत के सात राज्यों को लगती है कौन-कौन से राज्य? जहरखंड, उत्तरपरदेश, मद्देपरदेश, महरास्टर, तेलंगाना, आंदरपरदेश और ओडिसा तो सात राज्यों से 36 गड़ की सीमा लगती है फ्रेंट्स, बिच में आप एक रेखा देख रहे हैं ये है करके रेखा करके रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है कौन-कौन से राज्य? गुजरात, राजास्थान, मद्य परदेश, 36 गड़, जार्खंड, पस्चिम बंगाल, तिरिपूरा और मिजोरम 36 गड़ का गठन वा था एक नॉमबर दो हजार इस्वी को छेत्रफल के हिसाब से दसवे नंबर पे जन्संक्य के हिसाब से 17 हुए नंबर पे है, साक्षर्तादर है, 70.28, प्रतिशक, लिंगा नुपात 991 ये सभी आकड़े 2011 के जन्गणन के अनुसार है कैपिटल रायपूर, मुख्य मंत्री है, भुपेस, बगहेल, गवर्नर है, अनुसुया उईके लोग सभासिट 11, राज्य सभासिट 5, विधा सभासिट 90, जीलों की संख्या 28, पी आर रामचंदर मेनानी, यहां के मुख्यन आदीस है, राजकी पशू, जंगली भैसा, राजकी पक्षी पहाडी मैना, राजकी बिक्च साल, साईला, सुवा नाचा, तथा पन्थी, यहां 9 अप्रेल को कौन सा CRPF शौर्य दिवस मनाए गया, तो 9 अप्रेल 2020 को 54 CRPF शौर्य दिवस मनाए गया, ओप्षन A सही उत्तर है, ठीके, अच्छा यह दिवस 9 अप्रेल को ही क्यों मनाए जाता है, क्योंकि 9 अप्रेल 1965 को भारत की CRPF की टुकडी ने पाकिस्तानी हमले को न इसलिए 9 अप्रेल को CRPF शौर्य दिवस मनाए जाता है, इस वर्ष 54 दिवस था, CRPF भारत का अर्ध सैनिक बल है, इसका फूल परम हता है Central Resort Police Force, 1949 में इसका गठन हुआ था, Crown Representative Police के नाम से, बाद में 1949 में इसका नाम CRPF रखा गया, Headquarter नई दिली में है, महा निदेशक है, AP महेश्वरी, CRPF का आदार्श वाक्य है, सेवा और निष्ठा, Service and Loyalty Next, हाली में विश्व होमियोपाइथी दिवस कब मनाए गया, तो हाली में विश्व होमियोपाइथी दिवस मनाए गया, 10 अपरेल को, हरवस 10 अपरेल को ही विश्व होमियोपाइथी दिवस मनाए जाता है, Option B सही उत्तर है, होमियोपाइथी के जनक कौन थे, उनका नाम था फ्रेडरिक सेमुल हदीमेल उनीक जंग दिवस के उसर पर हर वस 10 अपरेल को विश्व होमियोपैथी दिवस मनाई जाता है ठीक है? 2020 का विशाई ध्यान में रखिए 2020 का थीम है सर्वजनिक स्वास्त में होमियोपैथी का बढ़ता दायरा इंग्लिश में enhancing the scope of होमियोपैथी in public health भारत सरकार ने भारते ख़दे निगम को OMSS दरों पर गैर सरकारी संगठनों यानि NGO को ख़द्यान उपलब्द कराने का निर्देश दिया है OMSS का पौन रूप क्या है? तो यहाँ पर OMSS का पौन रूप होगा Open Market Sale Scheme तो हाली में भारत सरकार ने भारते ख़दे निगम को OMSS दर पर जो भी NGO's हैं जो जरुवत मंदों को पका हुआ भोजन उपलब्द कराते हैं उन्हें direct ख़द्यान उपलब्द कराने का निर्देश दे दिया है भारते ख़दे निगम को आपको बता दें कि भारते ख़दे निगम जो है सिर्फ राज्य सरकारों को ही ख़द्यान उपलब्द कराता हैं लेकिन अब NGO भी भारते ख़दे निगम से direct ख़द्यान खरीज सकते हैं और वैसे NGO जो की जरुरत मंदों को पका हुआ भोजन उपलब्द कराते हैं किस अरज्य की सरकार ने कोम्य सारकों करेशन को रोखने हैं तो हालि में दिल्ली की सरकार ने क्रोना वायरुस की वायरुस के प्रसार को रोखने के लिए ओपरेशन सेल्ड लॉंच किया है यहाँपे शील्ड का फूलफ होगा Ceiling, Home Quarantine, Isolation and Tracing, Essential Supply, Local Sanitation and Do-to-Door Checks ठीक है? बहुत बड़ा कदम उठाया है दिल्ली की सरकार ने इसके ताथ राजधानी के 21 छेत्रों को seal किया गया है और इन छेत्रों में रहने वाले सभी लोगों को Home Quarantine किया गया है यानि घर से लोग अब बाहर नहीं निकलेंगे जो भी Essential Product है जरूरत की चीजे हैं उन्हें घर पर ही उपलब्द कराएगी दिल्ली की सरकार दिल्ली के बाद करें तो भारत का केंदर सासित परदेश है दो राज़ों से सिमा लगती है हर्याना और उत्तर परदेश यहां के मुख्य मंत्री हैं अर्विंद केजिरिवाल उप मुख मंत्री हैं मनीस्ती सोधिया उप राज़ेपाल हैं अनील बैजल सक्छर्त दरे 86.2 1 प्रतिशत लिंगा नुपात 868 मुख्य नाइदी से डी एन पटेल लोग सभासिट 7 राज़े सभासिट 3 विदान सभासिट 70 जीलों की संख्या 11 है यहां का राज़की पक्छी है गोरेया एक चीज और बता दूँ दिल्ली की सरकार ने हाली में कोरोना वाइरस को रोकने के लिए एक और प्लान लॉंच किया है उस प्लान का नामे 5T प्लान ठीक है इसे भी आप लोग ध्यान में रखना Asian Development Bank ने भारत को COVID-19 महमारी के खिलाफ लडने के लिए कितना बिलियन डॉलर सहयोग पैकेज देने की घोसना की है तो हाली में Asian Bank विकास बैंक ने भारत को कोरोना वाइरस महमारी से लडने के लिए 2.2 बिलियन डॉलर सहयता राशित देने की घोसना की है 2.2 billion dollar वर्तमान में लगभग 16,500 करोड रुपे के बराबर है एश्याय विकास बैंक की बात करें तो इसका गठन वथा 1966 में हेड़क्वाटर मनीला में है अध्यक्ष है मासा तुसुगू आसा कवा सदसे देशों की संख्या 68 है किस मंत्राले ने COVID-19 महामारी से लड़ने वाले स्रामिकों की चमता बढ़ाने के लिए Integrated Government Online Training यानी EGOT Portal लौंच किया है मानोस संसाधन विकास मंत्राले ने Integrated Government Online Training Portal लौंच किया है ओप्षन A सहुटतर है ताकि जो भी COVID-19 महामारी से लड़ने वाले स्रामिक हैं उनकी चमता बढ़ाई जा सके वर्तमान में मानोस संसाधन विकास मंत्री कौन है रमेज पोखरियाल निशांक ओप्षन में और भी मंत्राले है Electronics यो सुचना प्रदोगी की मंत्राले इस मंत्राले के मंत्री कौन है वर्तमान में रवी शंकर प्रसाद विज्ञान यो प्रदोगी की मंत्री है दक्तर हर स्वर्धन इनके पास स्वास्त यो प्रिवार कल्यान मंत्राले भी है हाली में चर्चा में रहा The Art of Her Deal The Untold Story of Melania Trump पुस्तक के लेखक कौन है आपको बता दें कि Melania Trump अमेरिकी राष्टरपती डोनाल्ड टरंप की बेटी है उन्ही के उपर ये पुस्तक लिखी गई है और इस पुस्तक के लेखक है मैरी जॉर्डन ये अमेरिकन पत्रकार है Option C सेहुत्तर है हाला कि ये पुस्तक अभी लाँच नहीं हुई है जून 2020 में लाँच की जाएगी लेकिन ये पुस्तक अभी सेहीं खबरों में है तो मैरी जॉर्डन ने इस पुस्तक को लिखा है और ये पुस्तक मेलानिया ट्रंप के उपर अधारीत है मैरी जॉर्डन अमेरिकन पत्रकार हैं इन्हें 2003 में पुलितिजर पुरसकार मिला था पत्रकारिता के छेतर में उतकरिष्ट योगदान देने के लिए तो ये था हमारा आज का करेंट अफर वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जबू करना अब चलिए प्रिवियस मन से टॉप 10 करेंट अफर का टेस्ट लगा रहा हूँ मार्च महिने का ये पार्ट 6 है जितना भी स्कोर आएगा नीचे कमेंट करके बताना और लास्ट में दो क्वीज भी करूँगा उसका भी अंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है पहला कोशन हाली में किस भारते बैडमिंटन खिलाडी ने पहला BBC India Sports Women of the Year Award जीता ओप्शन देखिए हर कोशन के लिए दो सकेंड का टाइम दूँगा वीडियो पाउस करिए अंसर टिक करिए उसके बाद मेरा अंसर सुनिए तो इस कोशन का सही उतर है ओप्शन बी पीवी सिद्धू नेक्स्ट हाली में महिला उद्ध्यामी ससक्ति करण समयलन 2020 का आयोजन निम्नमिस से किस शहर में किया गया बताइए महिला उद्ध्यामी ससक्ति करण समयलन 2020 का आयोजन कहां पर किया गया था नई दिल्ली में नेक्स्ट, हाले में किस कंपणी ने भारत में महिलाओं के लिए एक कौसल विकास कारेकरम DG P.O.T. लॉंच किया है बताईए किस कंपणी ने गोगल ने, ओप्शन A नेक्स्ट, देश की अगराणी फूटबॉल टूनामेंट आई लेग 2020 का खिताब किस ने जिता तो आई लेग 2020 का खिताब किस ने जिता है? मोहन बगान ने अगला कोशन है, हाले में भारतिय सेना ने किस शहर में एक पशुपरिवहन अस्मारक का उधगाटन किया तो मार्च महिने में भारतिय सेना ने कहां पर पशुपरिवहन अस्मारक का उधगाटन किया? कर्णाटक की कैपिटल बेंगलूरू में नेक्स्ट हाली में किस अराज्य ने I am also digital नामक एक डिजिटल सक्छर्था करेकरम शुरू किया है तो बताइए I am also digital नामक एक डिजिटल सक्छर्था करेकरम किस ने शुरू किया है केरल ने कॉर्पोरेट मंत्राले ने गंभेर धोखा धड़ी जाच करयाले के लिए इन्वेस्टिगेसन मैनुवल तैयार करने के लिए किसकी अध्यक्षता में बारा सदस्य उचस्तरिय समीती का गठन किया है किसकी अध्यक्षता में उप्षन देखिए हाले में लॉंच कॉमिक बुक दा एडवेंचर्स ऑफ दे डेविल डेमोक्रेट किसके जीवन पर अधारित है तो बताईए ये पुस्तक किसके जीवन पर अधारित है जिसे मार्च 2020 में ओडिसा के मुख्यमंत्री नविन पतनायक ने लॉंच किया तो ये पुस्तक बीजू पतनायक के जीवन पर अधारित है बीजू पतनायक ओडिसा के पुर्व मुख्यमंत्री थे और ये नविन पतनायक के पिताजी थे नेक्स्ट किस दिन पशू परिवहन एस्मरंड दिवस के रूप में मनाने की घोसना की गई है तो बताइए हर वस पशू परिवहन एस्मरंड दिवस कब मनाय जाएगा हर वस 26 सितमबर को नेक्स्ट एस्टॉक होम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टिट्यूट यानि सिप्री के एक रिपोर्ट के अनुसार थियार आयात के मामले में भारत विशो में कौन से अस्थान पर है बताइए तो जीतना भी इसकोरा है नीचे कमेंट करके बताइए पिछले क्विज का एंसर जैनिये पहला कोशन था किस फसल के लिए एजोला एना बीना जैव उर्वरक का परियोग किया जाता है दूसरा कोशन था पौधों की विरिद्धी के लिए कितने अवश्यक ततों की जरूरत होती है इसका सही उतर्था ओप्शन भी सुल्ला अब चलिए आज का पहला क्वीज है शुद्ध पदार्थ में कोई अन्य पदार्थ मिला देने पर उसके गलनांक पर क्या परभाव पड़ता है दूसरा कोशन है पाइरो मिटर का उप्योग डैस में किया जाता है